Good afternoon students, AICTE द्वारा फ्री इंटर्नशिप आया हुआ है, उसको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है उसके बारे में देखेंगे। तो हम गूगल पर सर्च करेंगे AICTE internship, ठीक है, तो आपका प्रोफाइल खुल जाएगा और रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से देखिए यहाँ पे हम STUDENTS हैं तो STUDENTS पे क्लिक करेंगे। Then after हमारा ये प्रोफाइल खुल जाएगा, ठीक है। उसके बाद से हमको क्या करना है, रजिस्टर करना है। तो यहाँ पे हम रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा जो प्रोफाइल खुला उसे क्या करेंगे, फिलअप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, कॉलेज नेम लिखना है। उसके बाद से यहाँ पे इंस्टीट्यूट स्टेट, जहाँ का आपका स्टेट का है, जिस स्टेट का है उसमें हमको क्या करना है, फिलअप करना है, ठीक है। Institute city and first name, middle name and last name, ये आपके भरने हैं। उसके बाद से देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, contact number, student ID, means that जो आपका इनरोलमेंट नंबर मिला होगा वो आपको भरना है यहाँ पे। उसके बाद से ईमेल, जो आप मतलब AICTE board को दिए होंगे या आपका जो पर्सनल ईमेल आईडी होगा उसको भरना है। और यहाँ पे पासवर्ड भरना है और कंफर्म पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है। What is your pet name, यहाँ पे आपका पेट नेम क्या है, यहाँ पे देखिए 3-4 क्वेश्चंस दिए गए होंगे, उसका आंसर आपको पता होगा तो यहाँ पे क्या करेंगे, लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद से जेंडर फिलअप करेंगे, कैटेगरी फिलअप करेंगे। लास्ट पास कोर्स, मतलब जो पिछले वर्ष आप कौन सा कोर्स पास आउट किए हैं वो यहाँ पे फिलअप करेंगे। डिप्लोमा है कि बीटेक है कि कौन सा कोर्स आप किए हुए हैं। यहाँ पे एकेडमिक परसेंटेज, मतलब जो आपके एकेडमिक का परसेंटेज क्या है वो फिलअप करेंगे। और फिर उसके बाद से यहाँ पे क्या करेंगे, I am a not robot पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से रजिस्टर्ड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ आपका रजिस्टर्ड हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद से हम क्या करेंगे, यहाँ पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद ये आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, जो आपकी प्रोफाइल रहेगी। देखिए ये मेरा प्रोफाइल है, देखिए कैसा दिख रहा है। यहाँ पे ऊपर ऑप्शन एडिट का ऑप्शन दिया रहेगा, ठीक है। एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना है, ठीक है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स आपके भरने हैं, जो आपके नाम है, date of birth, gender, enrolment number, about yourself, आपके अबाउट योरसेल्फ अपने बारे में यहाँ पे इस ब्लॉग में फिलअप करना है। उसके बाद से आपके परसेंटेज यहाँ पे फिलअप करने हैं, ठीक है। ये आपका पर्सनल डिटेल भरने के बाद यहाँ पे training and placement officers institute detail, ये आपको इंस्टीट्यूट डिटेल्स भरना है यहाँ पे। उसके बाद से इंस्टीट्यूट डिटेल भरने के बाद यहाँ पे क्या कर देना है, सेव करके और नेक्स्ट में आ जाना है। नेक्स्ट प्रोफाइल भरना है फिर से। स्किल लैंग्वेज में देख लीजिए आपका के स्किल क्या आप लर्न किए हैं, कोई एक्स्ट्रा आपके पास सर्टिफिकेट हो तो यहाँ पे आप भरेंगे, ठीक है। यहाँ पे भरने के बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट आपके अपने प्रोफाइल में क्या करेंगे, resume, reference letter and mobile number आप यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक भरेंगे। ये भरने के बाद यहाँ पे देख लीजिए अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। यहाँ पे रिज्यूम, कवरिंग लेटर, यही दो चीज़ आपको अपलोड करना है यहाँ पे। उसके बाद से क्या करेंगे, सेव कर लेंगे। And then after area of interest आपका क्या है, जो आपका मतलब इंटरेस्ट है वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो यहाँ पे हमारा इंटरेस्ट रेलवे में, तो हम फिलअप करके क्या कर दिए, सेव कर दिए। उसके बाद से हम अपने प्रोफाइल को क्या करेंगे, लॉग आउट कर देंगे।